Hello friends, Welcome back to my channel आज हम आपको इरिठ्राज्मा के बारे में बताएंगे इरिठ्राज्मा क्या होता है और क्यूं होता है और इसकाimasMusic के बारे में आपको बताएंगे तो बने रहिए लाज तक चलिए शुरू करते हैं फिन इरी थाजमा एक बैक्टरिल इंफेक्षनर जैसे आएफ फो टर में देख रहे हैं फिन हिसका नाम होता है तो इसको को सबको नहीं होता है लेकिन कुस-kkun सबको नहीं होता है कि उसके इहां होता है और जो marriage यह थया है बीवादा है उनका वो पूलिस बारक में आर्मी स्ब्सक्राइम थाएं ऐसे की सब्सक्रा पाल्स सब्सक्राइए श्क्राइन फिर्स साइन टूर्मली के चले आए फर्स्ट पर whoyn fox0 क्ना deserves तो इसको बोलते हैं Inter digital Erithrasma ये कभी-कभी fungal infection के साथ एक सात्त रह जबता है Second होता है Inter trionus Erithrasma यानि Inter trionus area बодsk 혹 बॉड़ी में जहाँ 2 चम्री एक साथ रहते पास पास रहते हैं घिषता है तो इसको बोलते है打 trionus area नहीं आपका बहगल में जहां यह दोनों प्लाइबूर पीडियर के और जो लोग मोटे होते यहां पेड चत्वी जमा रहता है तो फुल्ड में यह infection हो सकता है इसको बोलता है इंटर्टीजीनसुक्त वहता है जिसको बोलते हैं कहीं बहुत रहे हैं और जदातर फीमेल में ज्यादा पाई जाता है यह इन्फेक्शन है जैसे हमने बोला यह बैक्टरिया से होता है और यह सेम बैक्टरिया और भी दो बीमारी करता है जिसको बोलते है पिटेट क्राटलाइस जैसे आफ फोटो में देख रहे हैं इसका अल्री हमने एक वीडियो बना है मेरे यूट्यूब चैनल में है आप लगें ँटेजुस को बहुम में देखने सिर्ख सबीक नेटा दिखेसंकर पीक्यूव चैनल में और वहां पेडिक आप उकिशन को मिलता है और और वहां पे चोटा-चोटा फीसर यानि जह से लगेगा कि श्कीन आपका फट गया है घा हो गया है चोटा-चोटा तो वह भी हो सकता है क्राक हो सकता है नॉर्माली खुजली पजली नहीं होता है लेकिन कभी कभार इसमें खुजली हो सकता है तो इस बीमारी का डाइग्नोसिस कैसे होता है यह नॉर्माली क्लीनिकल डाइग्नोसिस है यानि देखने से पता चलता है लेकिन कभी कभार confusion भी हो सकता है क्योंकि और भी बहुत सारा विमारी है जो देखने में एकदम एक जैसा लगता है फर्स्ट क्या होता है पिट्रेशिस वर्सी कलर इसका अल्रीड हमें एक वीडियो बना है यूट्यूब चैनल में आप देख सकते हैं यह फंगल इंफेक्शन है यह इसे इसा डीटो आपका फर्सकारों देखने मिल चकता है तो उस केसे ंरे का लेडलें के सब्सक्राव् Kanlage क्यों कील ने ट्रीम ह데र्ट चे Mimi को ब्याषा और की यह सबस्वेड़ार का केमिकल रिलीज करता है और जो पॉर्फारीन होता है आपका यह जो उड्स लैम का लाइट को अबजर्ब करके वहां पी जो फ्लूरेसेंस का लाइट रेट कलर का लाइट देखने को देता है इसलिए यह डाइगनोसिस हो जाता है और कभी-कवार आपका और भी विमारी से यह बांकी ऐंधना समस्त्राइट डिया नियसे यह टक्र हो जाता है कि आपका इत्रजमा है बाकी कोिंदेख्शन नहीं है बाकी सारे infection के बारे में आप यहां पर बताएंगे नहीं क्योंकि यह इसका विडियो बना हैं आप मेरा चानली में देख सकते हैं कि यह बहुत लंबा हो जाएगा तो चलिए जानते हैं लास्ट में इसके treatment के बारे में treatment बहुत ही सिंपल है effective है और ट्रीटोबल है treatment से जल्दी ठीक हो जाता है इसमें है क्रीम अवेलिवले का क्रीम अब लिए ईयसे कि फिट्छ जी क्लेंदा मैश्म ह次 फिसके फास्ट most VIP ये क्रीम और ल क्रीम है और शरफ्डा से का ढ़नाःटी ऑछ यह ठीक हो जाता है जिससे आपको यह ठीक हो जाता है और क्लोट्री मजल का पाउडर आता है यह लगाने से भी देखा गया कि इसका रिकरेंज यानि बार-बार होने का चांसे इसका हो जाता है तो चली जानते लास्ट में इसका प्रिवेंशन के बारे में क्या करने से आपको यह दुबारा यह नहीं होगा और यह प्राब्लेम से आप छुटकारा पास होता है आपका हाइजिन मेंटेन करना यानि आपको देली दो बार नहाना है बगल को अच्छा से आंटी बैक्ट्रियल सावन से नहाना है और इसको ड्राइग करके वहां पर पाउडर लगा के रखना है अगर किसी का ज्यादा स्वेटिंग होता है अंटी पॉस्पिरांट लोशन आता है जिसमें अलुमीनियम हईड्रोक्साइड देता है जिसे अल्डाइ लोशन आता है यह आप वहां पर लगा के आपका पसीना को कम कर सेपते हैं अगर आप बहुत गर्मी वाला जगा में काम करते हैं कोश सेना ज्यादा हो जाते हैं आके दुबारा नहाइए और आपका लूज कपड़ा ताइट बला मत पहिने तोड़ा लूज और कटन बला ड्रिसेश पहिने जहां पर ज्यादा स्वेटिंग ना हो तो यह था डीटेल्स में के बारे में उमीद है आपको यह टपिक अच्छा ल नया वीडियो बना के आपको दे देंगे अभी विदा लेते हैं फिर मिलेंगे कोई दूसरा डॉपी के साथ ममस्कार जेहिन